जय हिंद प्यारे छात्रों, आपका स्वागत है आज के इस धमाकेदार वीडियो पर। यहाँ पे कक्षा नवीं का आपका हिंदी विशिष्ट का अर्धमासिक का पूरा का पूरा पेपर लेकर आ चुका हूँ। तो आपका 29 नवंबर को यही पेपर आने वाला है, आपको कहीं भटकने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, ठीक है। ये आपका पेपर ऑलरेडी जो है मैं पहले प्रोवाइड आपको करा चुका हूं। बच्चों को कमेंट था कि सर कृपया आप इन सभी क्वेश्चन के आंसर आप दे दीजिए, ठीक है। तो देखिए इस वीडियो में आपको सभी क्वेश्चन के यहाँ पे सोल्यूशन प्रोवाइड कराने वाला हूं। यकीन मानिए यदि आप इस क्वेश्चन को आप सारे के सारे इसे रट लेते हैं तो आप 80 में से 80 नंबर लेकर आएंगे और इस पेपर में आप गर्दा उड़ाने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चैनल पर पहली बार आए हैं, आपसे एक दिल से रिक्वेस्ट है, यदि पहली बार विजिट कर रहे हैं तो वीडियो को दिल से लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही लेना है, क्योंकि नेक्स्ट आपका जो अदर सब्जेक्ट है इन सभी क्वेश्चन के आपके आंसर और आपके प्रश्न पत्र आपको मैं देने वाला हूं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आपका यहाँ पे देखिए आपका पहला क्वेश्चन आपका यहाँ पे सही विकल्प आपका यहाँ पे पूछा गया है। तो पहला क्वेश्चन देख लीजिए क्या लिखा है, आधुनिक काल की आपको समय सीमा पूछा गया है। तो आपको इसमें राइट आंसर क्या करना है, पहला वाला 1900 से लेकर अब तक इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद देखिए यहाँ पे 1843 लिखा है, ये आपका गलत है, और 1920 से अब तक ये भी गलत है, ठीक है। साथ में आपका 1880 से अब तक ये भी आपका गलत हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे देखिए आपका थर्ड सेकंड क्वेश्चन, द्विवेदी युग का आपका महाकाव्य पूछा है। तो पहला ऑप्शन यहाँ पे प्रिय प्रवास लिखा है, इसके बाद रामचंद्र का कामायनी कवितावली। तो देखिए प्रिय प्रवास आपका द्विवेदी युग की बात करें तो महावीर प्रसाद द्विवेदी इसके आपके द्विवेदी युग के संस्थापक कहलाते हैं। साथ में आपके अयोध्या सिंह हरियोग, इसके साथ आपके यहाँ पे राम नरेश त्रिपाठी, मैथिली शरण गुप्त, ठीक है। तो ये सभी इस युग के कवि कहलाते हैं। तो इनका एक अयोध्या सिंह हरियोग का एक रचना है प्रिय प्रवास, ठीक है। ये जो है द्विवेदी युग का आपका हो जाएगा, ठीक है। ये महाकाव्य है।
आठ चार सौ चार सौ चार सौ, जी हाँ याद कर लीजिए व्हाट्सअप नंबर, क्योंकि अब चाहे आपका मैथ का सवाल हो या फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी का, आपके हर डाउट हर क्वेश्चन का मिलेगा तुरंत वीडियो सॉल्यूशन, वो भी आपके सीधा व्हाट्सअप पर। बस आपको अपने फोन में डाउटनट का आठ चार सौ चार सौ चार सौ व्हाट्सअप नंबर सेव कर लीजिए और चैट ओपन कीजिए। फिर जो भी आपका डाउट है वो सवाल के आपको फोटो खींचना है, उसे क्रॉप करना है और पाँच सेकंड में उसका आपको वीडियो सोल्यूशन मिल जाएगा। क्लास छः से बारह I I T, J double E, NEET, C B S E boards और सभी स्टेट के बच्चों के लिए। तो देर किस बात की, अभी जाइए और आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर अपना सवाल व्हाट्सअप कीजिए और अपने सभी डाउट को आउट कीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में है।
इसके बाद बात करें रामचंद्रिका का तो ये आपका जयशंकर प्रसाद का है, और कामायनी की बात करें तो ये आपका क्या हो जाएगा, जयशंकर प्रसाद का ये होगा, और रामचंद्र का आपका केशव दास का हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद देखिए आपका यहाँ पे कविता वाली है तो आपका ये तुलसीदास का हो जाएगा। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड में देखिए आप एक क्वेश्चन क्या दिया है, श्री कृष्ण के माथे के टीके की तुलना किससे की गई है? तो आपको यहाँ पे आंसर करना है खा नंबर पर चंद्रमा से आपका इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद चौथा क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, कुंती की आपको माँ का नाम पूछा है तो आपको इसमें आंसर करना है, क्या हो जाएगा आपका सही आंसर खा नंबर पांडवों को आपको यहाँ पे लगा देना है, ठीक है। इसके बाद देखिए पांचवा क्वेश्चन, सांदीपनि आश्रम कहाँ स्थित है? तो आपको आंसर यहाँ पे खा नंबर यानी उज्जैन में आपको लगाना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर छह में देखिए, कमला पद्मा और यहाँ पे आपका ये किसके श्री किसके पर्यायवाची है, तो आपको आंसर यहाँ पे ग नंबर लक्ष्मी लगा देना है, ठीक है। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पे सातवां दिया है, क्या पूछा गया है, निवेदिता का आपका यहाँ पे अर्थ पूछा है, तो आपको इसमें आंसर कर देना है ख नंबर समर्पित इसका सही आंसर होने वाला है। इसके बाद आपका आठवां क्वेश्चन है, प्लेग नामक रोग फैला आपको बताना है, तो राइट आंसर आपका क्या होगा, यहाँ पे निवेदिता वाले पार्ट से लिया गया है, तो कलकत्ता में फैला हुआ था और जो हमारी निवेदिता थी, ठीक है, मार्गरेट, तो ये इन्होंने क्या किया था, बहुत सेवा किया था कलकत्ता में, ठीक है। इसके बाद देखिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या दिया है, क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए, उचित शब्द का आप चयन कर आपको रिक्त स्थान क्या पे पूर्ति करना है, तो आपका ये नौ नंबर क्वेश्चन है। तो यदि आप इसे अच्छे से पढ़ लेंगे तो आप इस पेपर में धुआं धुआं कर देंगे, गर्दा उड़ा देंगे, ठीक है, इसकी मैं गारंटी लेता हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, मेघ शब्द का आपको पर्यायवाची यहाँ पे लिखा है, यहाँ पे ऑप्शन क्या क्या दिया है, जलज और जलद, ठीक है। तो देखिए जिसमें ज होता है वो आपका होता है यहाँ पे कमल का पर्यायवाची, ठीक है। जैसे जलज, जलज के साथ आपका नीरज, पंकज, ठीक है। तो अंत में आपका जा आता है तो वो कमल का होता है, और यदि आपका दा आता है इसी में अंबुद, अंबुज होगा तो आपका कमल का होगा, लेकिन वहीं पे आपका यदि क्या होता है, अंबुद होता है, दा लग गया है, ठीक है। तो यहाँ पे नीरद हो गया, ठीक है, और पंकज हो गया, तो ये आपका किसका होता जाता है, आपका यहाँ पे हो जाता है बादल का हो जाता है, ठीक है। आपको ये ट्रिक याद करके रखना है। इसके बाद यदि आपका लास्ट में दा है तो वो आपका होगा बादल का, यदि आपका जा है तो वो आपका कमल का होगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए, छंद को पढ़ते समय जहां थोड़ा सा रुका जाता है उसे क्या कहते हैं, तो आपको यहाँ पे आंसर करना है यति कर देना है, ठीक है, यति यानी आपका रुकना कहलाता है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे चौथा देखिए, कबीरदास भक्ति किस भक्ति के शाखा है, तो आपको यहाँ पे दो ऑप्शन दिया है, देखिए ज्ञानाश्री और प्रेमाश्री, तो आपको इसमें सही आंसर ज्ञानाश्री में लगा देना है, ठीक है। प्रेमाश्री की बात करें तो आपका यहाँ पे कबीर दास नहीं आते हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए आपका क्वेश्चन यहाँ पे नेक्स्ट क्या दिया है, एक कुत्ता और एक मैना कौन से विधा में लिखा गया है, तो इसका आपको सही आंसर की बात करूं मैं तो यहाँ पे तो व्यंग होगा इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, लेकिन आपका पार्ट के अकॉर्डिंग आपको उसमें देखा जाए तो ये आपका निबंध कहलाता है, ठीक है। इसके बाद देखिए आपका क्वेश्चन नंबर यहाँ पे आपका छठा है, राजा शब्द का आपको विलोम शब्द लिखना है। तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, जैसा कि आप जानते हैं राजा का आपका विलोम क्या होगा, आपका रानी यहाँ पे हो जाएगा। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर आपका सातवां दिया है, धोखे सफलता पाने से असफल होना सामान्य है, तो बिल्कुल सही बात है। तो क्या हो जाएगा हमारा यहाँ पे असफल आपको आंसर लगाना है। इसके बाद आपका देखिए यहाँ पे आठवां क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है, कड़वाहट शब्द में प्रत्यय है, तो आपको यहाँ पे सही आंसर लगाना है, आहट आपका यहाँ पे सही आंसर होने वाला है। प्रत्यय यानी आपका जो है किसी शब्द के अंत में जो जुड़ता है और उसके अर्थ में परिवर्तन कर देता है उसे हम प्रत्यय कहते हैं। और जो आपके जो वाक्य या शब्द के प्रारंभ में जुड़ते हैं और उसके अर्थ में परिवर्तन करते हैं उसे हम कहते हैं उपसर्ग कहते हैं, ठीक है। तो उपसर्गों की संख्या आपका बाईस है, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पे नौ नंबर, एक भुज का पाठ यानी एक दिन भुज का पाठ जो है किस विधा में लिखा गया है, तो आपको इसको सही आंसर करना है, डायरी आपका इसका राइट आंसर होने वाला है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे थर्ड आ जाता है, आपको इसमें एक या शब्द में आपको एक वाक्य या एक शब्द में आपको आंसर देना है। तो यहाँ पे आपका देखिए पहला क्वेश्चन, उधार कौन ले सकता है, तो आपको कमेंट करके बताना है कि इसका राइट आंसर क्या है, क्योंकि मैं आपका टेस्ट भी लेना चाहता हूँ। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन यहाँ पे लिखा है, रामायण के रचयिता कौन है, तो आपको इसमें क्या लिखना है, वाल्मीकि आपका इसका सही आंसर होने वाला है, ठीक है। इसके बाद देखिए आपका यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, उपसर्ग किसे कहते हैं, तो आपको यहाँ पे आंसर लिखना है, उपसर्ग जो शब्दांश के प्रारंभ में जुड़कर उसके अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं उसे उपसर्ग कहते हैं, ठीक है। जैसे क्या हो जाएगा हमारा यहाँ पे अगर हम कोई भी शब्द ले सकते हैं आपका यहाँ पे अभि धन मान, यानी अभी आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे आपका उपसर्ग हो जाएगा, अभिमान आप लिख सकते हैं इसमें उदाहरण। इसके बाद देखिए आपका यहाँ पे आपका ये चौथा क्वेश्चन हो जाएगा, महाकाव्य की कलेवर कैसा होता है, तो आपको ये आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, आप इस प्रकार से आप लिख सकते हैं कि आपका जो उसका नायक होता है उसमें संपूर्ण चरित्र चित्रण का वर्णन किया जाता है, ठीक है। और आपका जो नायक कैसा होता है, धीर भीर और गंभीर होता है। ये बहुत सारे आपके जो है यहाँ पे महाकाव्य का क्या होता है, यहाँ पे विशेषताएं होती है। क्वेश्चन नंबर चौथा देखिए, रैदास की प्रभु भक्ति क्या किस भाव की थी, तो यहाँ आपको देखिए प्रभु जी तुम चंदन हम पानी, यानी आपका दास भाव का था, ठीक है, आपको यहाँ पे लगना है। इसके बाद देखिए चौथा क्वेश्चन आता है आपका यहाँ पे, निम्नलिखित कथनों का आपको सत्य या असत्य का आपका चयन करना है। पहला आपका यहाँ देखिए इंद्र का पर्यायवाची आपको सुरपति है, तो जी हाँ बिल्कुल आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा, यानी सत्य हो जाएगा। सेकेंड क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, बहू की विदा पाठ की विधा आपका क्या है, एकांकी है, तो बिल्कुल जो आपका पाठ दिया है बहू की विधा, तो आपका ये किस विधा में लिखा गया है, एकांकी आपका विधा है। इसके बाद देखिए आपका क्वेश्चन नंबर यहाँ पे थर्ड लिखा है, ठीक है, थोड़ा पॉइंट यहाँ पे डिस्टर्ब है, आपको उससे दिक्कत नहीं लेना है। तुलसीदास की रचना सुदामा चरित है, तो बिल्कुल गलत है, कविता वाली है, नाचू है, ठीक है, इसके साथ आपका बहुत सारे इनके पुस्तक हैं, लेकिन आपका बात की जाए सुदामा चरित्र तो यह आपका नरोत्तम दास का है, ठीक है, इसलिए आपका यह क्या हो जाएगा, असत्य हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे चौथा क्वेश्चन देखिए, निर्झर सदैव गतिशील रहता है, तो जी हाँ आपका निर्झर सदैव क्या होगा, गतिशील रहेगा, आपको इसमें आंसर लिख देना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पे आपका छठा हो जाएगा, चौपाई एक सममात्रिक छंद है, इसके प्रत्येक चरण में क्या होता है, यहाँ पे आपके सोलह मात्राएं होती है, तो बिल्कुल चौपाई के आपका क्या होता है, सोलह सोलह मात्राएं होती हैं और एक सममात्रिक छंद है, ठीक है, तो आपको ये वाला याद कर लेना है। मंगल भवन अमंगल हारी द्रवों दशरथ अजर बिहारी आपका ये इसका उदाहरण हो जाता है, बहुत प्रसिद्ध उदाहरण आपका है, ठीक है, सूरदास का लिखा हुआ। इसके बाद देखिए बिहारी का लिखा हुआ है, ठीक है। इसके बाद चलिए चलते हैं यहाँ पे आपका नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आता है पांचवा, यहाँ पे सही जोड़ी आपका आ जाता है। तो देखिए आपका यहाँ पे क्वेश्चन क्या दिया है, नया वर्ष नया भी आपका यहाँ पे बिहान लिखा है, तो आपका इसमें क्या हो जाएगा, ये आपका यहाँ पे कविता हो जाएगा। देखिए ठीक है, तो पहला का आपका यहाँ पे कविता ई नंबर पे लगाना है। इसके बाद बीस रस का आपका स्थायी भाव बताना है, तो ई नंबर आपका यहाँ पे होने वाला है, ठीक है, आपको इसमें ई नंबर में मिलाना है। इसके बाद जो पढ़ा लिखा ना हो उसे कहते हैं अनपढ़ आपका। इसके बाद सच है महज संघर्ष ही आपको इसमें क्या करना है, ये आपका जगदीश गुप्ता का ये आपका रचना हो जाता है। इसके बाद कर्म कौशल क्या है आपका, ये निबंध है, तो आपको इस प्रकार से यहाँ पे सही जोड़ी बना लेना है। इसके बाद देखिए आपका क्वेश्चन यहाँ पे क्या आता है, यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर छह में आता है तत्सम शब्द की आपको परिभाषा यहाँ पे आपको बताना है, ठीक है, उदाहरण सहित। तो देखिए आपका यहाँ पे आप चाहें तो इसका जो है यहाँ पे आप क्या करेंगे, यहाँ पे इसका आंसर इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। इसके बाद आपका यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पे निम्नलिखित शब्दों में आपको तद्भव शब्द आपको यहाँ पे लिखना है। तो चलिए मैं आपको इसको, यदि आप आपके बुक में सब कुछ दिया है, परीक्षा बोध यदि आपके पास नहीं आया है बहुत जल्दी आ जाएगा, तो उसमें आंसर आप इसे ढूंढ लीजिएगा। इसके बाद आपका मैं इसके अथवा क्वेश्चन आपको आंसर बताता हूँ। मृतिका यानी आपको यहाँ पे मिट्टी लिख देना है, ठीक है, क्या लिखना है आपको, यहाँ पे आपको मिट्टी लिखना है। अग्नि में आपको यहाँ पे आग लिखना है और ग्राम का आपको यहाँ पे गाँव लिखना है, ठीक है। तद्भव की बात कर रहा है, मयूर का आपको यहाँ पे मोर लिखना है, तो आप ये लिख देंगे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर यहाँ पे सातवां देखिए, सातवां क्वेश्चन में क्या दिया है, सूरज के विषय में क्या अफवाह उड़ी थी या मेहमान ने पापड़ खाने के लिए क्या जुगत लगाई, ठीक है। तो इन दोनों में से कोई एक क्वेश्चन का आंसर आपको दे दिया जा रहा है, तो आप इसे अच्छे से कर लेंगे, ठीक है। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पे आठवां क्या दिया है, मीराबाई कौन सा रत्न प्राप्त हुआ था, तो आप जो है इन दोनों में से जो चाहे आप इसे आपके बुक में दिया गया है उसे अच्छे से आपको कर लेना है, ठीक है। इसकी मैं इसमें मैं आपको एक क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे दे दे रहा हूँ, ठीक है। इसके बाद देखिए आपका यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे नौवा है। नौवा क्वेश्चन में क्या दिया है, सच्चे मित्र की क्या पहचान होती है, और अथवा में आप क्वेश्चन पैसे बोने के पीछे कवि का क्या स्वार्थ है, आपको ये बताना है। तो देखिए क्वेश्चन देख लीजिए, इनका आंसर आपको खुद से करना है, क्योंकि क्वेश्चन देखिए आप आसानी से कर सकते हैं इन क्वेश्चन के जो आपके पाठ में आए हैं, बाकी मैं आपके अदर क्वेश्चन में यहाँ पे करा दे रहा हूँ, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे देखिए अदर क्वेश्चन, कवि वृंद के अनुसार कौवे और कोयल की पहचान कैसे होती है, आपको ये बताना है। तो आप जो है इन दोनों में से कोई एक क्वेश्चन मैं आपको करवा दे रहा हूँ, बाकी आप खुद से करेंगे, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर यहाँ पे ग्यारहवां देखिए, आपको ये क्वेश्चन दिया गया है कि गिरजा कुमार माथुर किस चक्र को नहीं रुकने देने की बात कह रहे हैं, अथवा हिंदुस्तान हमारा है कभी का क्या आशा है, आपको ये बताना है। क्वेश्चन नंबर बारह आपको लिखा है मोहन गई कौन कौन गई है, ठीक है, ये आपको ये बताना है। तो आपको इसमें जो है एक कोई आंसर आपको यहाँ पे दे दिया जा रहा है। इसके बाद देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्टीन में देखिए आपका ये क्वेश्चन है, ठीक है, तो आपको क्वेश्चन क्या दिया है यहाँ पे, रस की परिभाषा लिखना है आपको और इसके अंग और भेदों के आपको नाम लिखना है। और इसके बाद आपको यहाँ पे चाहे आप तो दो महाकाव्यों के नाम और उनके रचनाकारों के आप यहाँ पे नाम लिख सकते हैं, ठीक है। तो आपको मैं अथवा क्वेश्चन यहाँ पे करा दे रहा हूँ। देखिए दो महाकाव्य कौन सा हो जाएगा, एक हमारा हो जाएगा यहाँ पे कामायनी हो जाएगा जयशंकर प्रसाद का, ठीक है। इसके बाद आपका यहाँ पे एक और मैं आपको कोई महाकाव्य करा दे रहा हूँ, क्या हो जाएगा, रामचरित मानस हो जाएगा आपका, तुलसीदास का हो जाएगा, ठीक है। आपकी रामायण की बात करें तो रामायण आपका यहाँ पे वाल्मीकि का हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पे चौदहवा लिखा है, किस कारण से मनुष्य स्वयं को कर्ता मानने लगा है, लगता है। तो आपको इसका आंसर देखिए। इसके बाद आपको यहाँ पे अथवा क्वेश्चन, ये दोनों क्वेश्चन देख लीजिए, आप इनका आंसर खुद से कर सकते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर पंद्रह यहाँ पे चित्तौड़ के कुल दीपक कौन था, आपको ये बताना है। और इसमें अथवा क्वेश्चन बहू की विदा एकांकी किस पर आधारित आपको ये बताना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सोलह में देखिए, बेनी माधव सिंह पिता ने गांव में क्या क्या बनवाया था, या फिर अथवा क्वेश्चन यहाँ पे पूर्ण स्वस्थ होने के बाद ताई के हृदय में कौन सा हृदय परिवर्तन हुआ। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सत्रह में देखिए, आप चाहें तो यहाँ पे मीराबाई या सुमित्रा नंदन पंत के बारे में साहित्यिक परिचय आप यहाँ पे देख सकते हैं, दो रचनाएं, भाव पक्ष, कला पक्ष और साहित्य में स्थान लिखेंगे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पे देखिए, इसका क्वेश्चन आपको मैं आंसर दे दे रहा हूँ। यहाँ पे आपको जो है यहाँ पे देखिए आप चाहे मीराबाई का लिख लीजिए या फिर सुमित्रा नंदन पंत का आप लिख लेंगे। तो ये पॉइंट आपके हैं, इन सभी पॉइंट को आपको जो है अच्छे से यहाँ पे लिख लेना है, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पे अठारहवां क्वेश्चन में देखिए आपका यहाँ पे एक पद्य का आता है, एक गद्य का आता है। तो अठारहवां क्वेश्चन में यहाँ पे आपको रामधारी सिंह दिनकर या फिर आपको शरद जोशी में किसी एक का आपको साहित्यिक परिचय देना है, दो रचनाएं, भाषा शैली और इनका साहित्य में स्थान। तो ये रहा आपका आंसर, आप जो है एक ही आंसर यहाँ पे करेंगे। इसके बाद देखिए आपका यहाँ पे उन्नीसवां क्वेश्चन यहाँ पे एक गद्यांश आपका दिया गया है, तो आपको ये गद्यांश आपको पढ़ना है। गद्यांश पढ़ने के बाद आपको इस प्रकार से इनका आंसर करना है, ठीक है। तो आप जो है इनका आंसर जो कर लेंगे। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर आपको 20 नंबर में यहाँ पे आपको श्लेष अलंकार के बारे में पूछा गया है, तो आप इसका आंसर करेंगे, या फिर आप दोहा छंद में कितनी मात्राएं होती हैं एक उदाहरण देकर मात्राओं की आपको गणना करना है, ठीक है। इसके बाद देखिए इक्कीसवां क्वेश्चन यहाँ पे वीरगाथा काल की आपको कोई चार विशेषताएं लिखना है, या फिर आप चाहें तो भक्ति काल की काव्य धाराओं की आपको यहाँ पे यहाँ पे चित्र के द्वारा आपको लिखना है और काव्य धारा के प्रतिनिधि के आपको नाम भी यहाँ पे लिखना है। बाईसवां क्वेश्चन आपको यहाँ पे देखिए बहुत इंपॉर्टेंट, आपका विद्यालय के प्रचार को आपको स्थानांतरण प्रमाण पत्र हेतु आवेदन पत्र लिखना है, यानी टीसी का, ठीक है। इसके बाद देखिए आपका यहाँ पे अथवा क्वेश्चन यहाँ पे छोटे भाई को उसके जन्म दिवस के अवसर पर यहाँ पे बधाई पत्र लिखना है। और तेईस नंबर का क्वेश्चन, तो देखिए आपको मैं इनका आंसर भी आपको मैं प्रोवाइड करा दे रहा हूँ, ठीक है। तो ये इनका आंसर आप लिख लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे तेईसवां क्वेश्चन यहाँ पे क्या आया है आपका, यहाँ पे निबंध आ जाता है। तो निबंध आप चाहें तो इनमें से कोई भी पॉइंट आप कोरोना एक महामारी कोविड नाइन्टीन के बारे में या फिर विज्ञान के बढ़ते चरण, मेरा प्रिय खेल या फिर पुस्तकालय का आपको महत्व लिखना है, ठीक है। तो आपको मैं यहाँ पे विज्ञान के बढ़ते चरण के बारे में आपको बता दे रहा हूँ। तो देखिए यहाँ पे जो है सभी क्वेश्चन के आंसर इस प्रकार से कंप्लीट हो जाएंगे। आप जो है इसका विज्ञान के चमत्कार के सभी क्वेश्चन के आंसर यहाँ पे लिख लीजिए, देख लीजिएगा, स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। I hope आपको वीडियो बहुत पसंद आया है। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को दिल से लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।
जय हिंद, जय भारत। आप बच्चे जो है देखते बहुत है लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं, इसलिए प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, इससे आपका ही भला होने वाला है, मेरा इसमें कोई भी स्वार्थ नहीं है, ठीक है।